हेलो हाय, तो इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि कैसे कोई से भी इमेज पर हम ग्रिड को क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। आ, जो भी फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर विजिट कर रहे हो प्लीज़ आप आ, मेरे टेलीग्राम चैनल से कनेक्ट हो जाओ, ओके। इसके लिए आपको टेलीग्राम ऐप में सर्च करना होगा AmarjeetSketchart, ओके। जब इस पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर एक ग्रुप का लिंक मिल जाएगा। जब यहाँ पर व्यू ग्रुप पे जब क्लिक करोगे तो आप इस वाले ग्रुप में ऐड हो जाओगे, ओके। यहाँ पर जो भी मैं ड्रॉ करता करता हूँ या करवाता हूँ, ठीक है, तो आप यहाँ पर शेयर कर सकते हो। और मैंने यूट्यूब पर एक कोर्स फ्री ऑफ कॉस्ट चला रखा है जो कि ग्रेफाइट और चारकोल के ऊपर है, बेसिक टू एडवांस है पूरा वो, ठीक है। तो जिनको भी सीखने में इंटरेस्ट है प्लीज़ आप उस वाले सीरीज से कनेक्ट हो जाओ, ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट है वो। तो स्टार्ट करते हैं। <clears throat> आ, देखो अभी मैं जो ड्रॉ करने वाला हूँ वो है ये बर्ड, ठीक है। तो हम इस पे ग्रिड बनाना सीखेंगे। तो इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा जो कि है ग्रिड, ड्राइंग ग्रिड नाम से, ठीक है। इसका लिंक मैं शेयर कर दूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, और साथ ही में ये जो इमेज है ना तो इसका भी मैं लिंक शेयर कर दूंगा पैरेट वाला, ठीक है। तो आप डाउनलोड कर लेना, ओके। तो इसमें कुछ नहीं है, बस लोड इमेज पर जाना है, ठीक है। यहाँ पर जाना है फ्रॉम गैलरी में, और फ्रॉम गैलरी में जा कर के फिर यहाँ पर जो भी आपको इमेज पे ग्रिड बनाना है ना उसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर इसे सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। अब जैसे कि जो ए फोर साइज़ होता है ना वो होता है, अगर मैं एक सेंटीमीटर का अगर ग्रिड बनाता हूँ, ये जो ये एक मिनट, ओके ओके, तो जैसे कि ये है, ओके, तो यहाँ पर ये पेपर साइज़ है ए फोर साइज़, तो इसका जो हाइट होता है ना, यानी कि इसकी लंबाई, वो है थर्टी सेंटीमीटर, और इसकी जो चौड़ाई होती है यानी ब्रेथ, वो होता है ट्वेंटी वन सेंटीमीटर, ओके। अगर आप वन सेंटीमीटर का ग्रिड लेते हो तो ये आपको पड़ जाएगा thirty into twenty one centimetre का, मतलब नंबर ग्रिड्स क्या आ जाते हैं, कॉलम में हो जाता है थर्टी और रोज़ में हो जाते हैं ट्वेंटी वन, ओके। पर हम बना रहे हैं इस बार वर्टिकल में, सॉरी हॉरिजॉन्टल में, तो हमने कुछ ऐसा ड्रॉ किया। तो यहाँ पर जो कॉलम का जो नंबर रहेगा वो रहेगा थर्टी और रोज़ का नंबर रहेगा ट्वेंटी वन, ओके। लेकिन अब मैं इसमें क्या कर रहा हूँ कि ये पूरे इमेज पूरा पेपर पर ना बना करके थोड़ा सा छोटा बना रहा हूँ, ओके। तो इसका जो साइज़ है वो मैं ले रहा हूँ ट्वेंटी थ्री सेंटीमीटर, ओके, मतलब ट्वेंटी थ्री मतलब ब्लॉक्स रहेंगे। तो आपको क्या करना है, कॉलम का जो नंबर है उसे ट्वेंटी थ्री पे सेट कर लेना है, ओके। ये आपके ऊपर है, आप चाहो तो थोड़ा बड़ा भी बना सकते हो, छोटा भी बना सकते हो। अगर मान लीजिए बस ब्लॉक बनाने के बाद बस ये सेलेक्ट कर लेना होता है कि आपको कितना तक बनाना है। अगर आपको सिर्फ टेन, वन से लेकर टेन तक के बीच में बनाना है तो यहाँ पर आपको लिखना पड़ेगा टेन, ओके। उसके बाद अगर आप इस पर ग्रिड बनाओगे ना तो ईजिली उस पर बन जाता है, ठीक है।
ओके, तो मैं यूज़ कर रहा हूँ इस पर 23 सेंटीमीटर का पूरा ग्रिड रहेगा, ठीक है। तो कॉलम नंबर मैंने रख लिया 23। ओके, उसके बाद देखो इसमें बहुत सारे ऑप्शंस आते हैं, तो इसमें लाइन विड्थ है, इसमें ये हो जाता है कि आप ये जो लाइन होता है ना, ये जो लाइन इसमें खींचा होता है ग्रिड, तो उसका जो मतलब थिकनेस होता है ना वो इससे आप चेंज कर सकते हो। ओके, उसके बाद यहाँ पर एक लाइन कलर है, यहाँ पे भी वाइट हो रखा है। ओके, अगर आपको चेंज करना है तो सिंपल यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे बहुत सारे आपको मिल जाएंगे कलर्स, ठीक है। तो आप सेलेक्ट कर लेना, मैं अभी रेड कलर सेलेक्ट कर रहा हूँ। ओके, या पिंक है ये, एक मिनट रेड कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपकी मर्जी है कि लाइन विड्थ कितना भी कर सकते हो, मैं यहाँ पर वन कर रहा हूँ। अब इसके बाद यहाँ पर ना इमेज फिल्टर कुछ नहीं करना है, छिड़कानी। देखो यहाँ पर स्क्वायर है, ऐड नंबर्स हैं और डायगोनल ग्रिड है, ठीक है। ये जो ग्रिड मैंने बना रखा है ये है स्क्वायर साइज में, तो आपको स्क्वायर का जो ऑप्शन है इसे ऑन करके रखना होगा, ठीक है। और यहाँ पर ऐड नंबर है और दूसरा है डायगोनल ग्रिड, ठीक है। तो इन दोनों को पहले ऑफ करके यहाँ पर क्लिक करना है एक्सपोर्ट इमेज पर, फिर क्लिक करना है सेव टू गैलरी, फिर उसके बाद क्लोज कर देना है। ओके, अब इसके बाद वापस से ऐड नंबर को ऑन करना है और इस वाले को बंद ही रखना है, और फिर करना है एक्सपोर्ट इमेज पर क्लिक करना है और save to phone gallery close. फिर इसके बाद इन दोनों को ऑन ही रखना है, फिर डायगोनल ग्रिड को ऑन कर लेना है, फिर एक्सपोर्ट इमेज पे जा करके इमेज सेव टू गैलरी, ठीक है। फिर से क्लोज करके फिर ऐड नंबर्स है ना तो इसको बंद कर देना और इसके बाद दोबारा से एक्सपोर्ट इमेज पे क्लिक करना और सेव टू फ़ोन गैलरी। अब ये है क्या वो समझ लो। देखो जैसे कि ये जो ग्रिड है ना आपने बना रखा है, ओके, तो अभी अगर मैं ऐड नंबर पर, मैं देखो ये जो है ऑप्शन ऐड नंबर को मैंने बंद कर रखा है, तो जो ग्रिड बनेगा ना तो उसमें सिर्फ स्क्वायर रहेगा, ये स्क्वायर रहेगा और डायगोनल ग्रिड रहेगा, यानी कि इसके बीच में ऐसे क्रॉस सा एक साइन बना होता है ना तो वो वो बना, बना रहेगा। लेकिन जैसे ही अगर आपने इसको बंद करके इसको ऑन कर दिया तो यहाँ पर सिर्फ नंबर लिखा, जैसे यहाँ पे मैंने देखो ये जो बॉक्स है इसके अंदर मैंने नंबर लिख रखे है ना, तो कुछ ऐसा लिखा हुआ आएगा, आप देख लेना, ठीक है। यहाँ पर गैलरी में मैंने जो भी इमेज अभी सेव किया था ना वो इसमें सेव हो चुका है। आप देख लेते हैं कि इसमें क्या क्या हुआ है। ओके, तो देखो यहाँ पर ये दिख रहा होगा, ये वाला है स्क्वायर प्लस डायगोनल, ठीक है। इसमें स्क्वायर बना हुआ है और डायगोनल बना हुआ है, ठीक है। इसके बाद है स्क्वायर, डायगोनल और नंबर, ये तीनों ऑप्शन ऑन थे तो ये तीनों का बन गया है।
फिर इसके बाद ओनली स्क्वायर और नंबर है, तो यानी कि यहाँ पर सिर्फ स्क्वायर है और नंबर इसमें डायगोनल नहीं है, ठीक है। तो ऐसे इस पर आप ग्रिड बना सकते हो। अब पेपर की बात कर लेते हैं। हाँ, ये पेपर है ब्रस्ट्रो का 120 G S M grey tone paper है, ओके। और ये ए फोर साइज़ है, है ना। और जो ग्रिड का साइज़ रखा है मैंने रखा है वन सेंटीमीटर। देखो अगर आपको अच्छा एक्यूरेसी चाहिए तो वन सेंटीमीटर ही यूज़ करना, ठीक है। और आ, <clears throat> जब भी आप ड्रॉ करते हो ना, जैसे जब भी आप आ, कोई सा भी अगर आउटलाइन ड्रॉ कर रहे हो तो उसमें एक रूल होता है कि आ, इसका साइज़ और इसका साइज़ हमेशा ना सेम रखना, ठीक है। इससे क्या होगा ना, जो एक्यूरेसी लेवल है थोड़ी और बढ़ जाती है, ठीक है। तो जब ड्रॉ कर रहे हो एक्यूरेसी मतलब अच्छे से आउटलाइन, तो इसका और इसका साइज़ सेम रखना, ओके। तो इससे थोड़ा मतलब और अच्छा रिजल्ट मिलना चालू हो जाता है, ओके। और जो उसमें जो मैं कलर यूज़ करने वाला हूँ वो रहेगा ब्रस्ट्रो का सेवेंटी टू सेट्स, ठीक है। तो इसका मैं full real time tutorial video upload कर दूंगा यूट्यूब चैनल पर, जिनको भी इंटरेस्ट है तो वो बना लेना, ओके। और इसका इमेज और ऐप का जो लिंक है वो मैं दोनों का मतलब शेयर कर दूंगा वीडियो डिस्क्रिप्शन में, तो आप वहां से डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही था। Thank you so much, bye.